तो हेलो गाईस कैसा आप सभी लोग दोस्तो आप लोग आप सोगे थे प्रतीक स्वर्ड में और मैं हूँ प्रतीक दोस्तो आज हम बनाने जा रहे हैं ऐसा स्लाइम जो की बिना बोरक्स या फर गलू के बनाया है और एक 3 इंग्रीडियन्ट स्लाइम है यानि कि इसमें सिर्फ सिर्फ तीन इंग्रीडियन्ट यूज होंगे स्लाइम को बनाने के लिए तो चलिए आज की वीडियो को शिरू करते हैं दोस्तो इसके लिए मैंने यहां पर लिया है वाम वाटर तो गाईस मैंने यहां पर बावल में थोड़ सा वाम वाटर लिया हुआ है इसके बाद हमार कि ये संटर फ्रेश है हम इसके अंदर से जो थोड़ा सा लिक्विड होता है यानि इसके अंदर byVd होता है उसको निकाल लेंगे तो बाइस उसको हमें लोग लेता है हर एक से तो गाइस हमें यह चीज़ निकालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगरी रहेगा तो हमारा स्लाइम जब पूरी तरीके से बन जाएगा तब बहुत ही स्टिकी होगा और खेलने के लिए आसानी नहीं होगी तो गाइस अब आप देख सकते हो पूरी तरीके स हमारा जो यह सेंटर फ्रेश है पूरी तरीके से कुछ दिर छोडने के बाद धीर-धीर मेल्ट हो गया और अब आप देख सकते हो बहुत ही सॉफ्ट हो गया है तो गाइस इसके उपर का जो हार्ड लेयर था वो धीर-धीर खतम हो गया है और अब हमारे सामने आ चुका है ए एक एडिबल स्लाइम भी आप इसको कह सकते हो तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा देख रहा है लेकिन इसमें कलर डालना भी बाकी है तो गाइस मैं यहाँ पर लिए रहा हूं ग्रीन कलर मैंने यहाँ पर नॉर्मल पोश्टर कलर्स लिया है या फिर क करने के बाद हमारा स्लाइम बहुत ही अच्छा दिख रहा है तो गाइस अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब करना ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए मैं विलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में इतत्त के लिए बाई ट केर